नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के हमारे वीडियो में। और आज के जो हमारे वीडियो का टॉपिक है वो ये है, why Muslims and Christians can live in a Hindu dominated area और society peacefully, but Hindus can not live in a area where Muslims and Christians dominate. आज मैं आपके सामने ये मैप लेकर के आया हूँ, बहुत ही सुंदर मैप है ये। और इस मैप का जो काम है वो ये है, हमें ये समझाना कि BHARAT में 2001 के सेंसस के हिसाब से कहाँ कहाँ पे कितने मुसलमान हैं, कहाँ कहाँ पे कितने ईसाई हैं और कहाँ कहाँ पे कितने हिंदू हैं। हम और थोड़े मैप्स एक्सप्लोर करते हैं, जैसे कि ये देख लेते हैं, ये 2011 के सेंसस के हिसाब से है कि कहाँ पे कितने मुसलमान हैं। यह है बिलो 1%, बिलो 1 से 10%, 10 टू 25%, 25 टू 50%, अबव 50%। अब आप ये देख सकते हैं जहाँ पे ये डार्क ब्लू वाला पोर्शन है, यहाँ पे 50% के ऊपर है। और ये केरला का वही एरिया है जहाँ पे मुसलमानों का अत्याचार चलता है, जहाँ पे मुसलमानों ने गर्दनें काटती काटी है, ठीक है। यह है 25 टू 50%, ये थोड़ा हल्का सा ब्लू जो एरिया है। और ये है आसमानी ब्लू जहाँ पे 10 टू 15% है। और ये 1 टू 10% वो एरिया है जहाँ पे हिंदुओं की डोमिनेशन है, ठीक है। अब हम थोड़ा ऊपर आते हैं, यह है बिलो 1%, यहाँ पे मुसलमानों की आबादी सबसे कम है मेघालय में, ये देख सकते हैं आप। ये हरा वाला मतलब यहाँ पे बहुत ही कम है, और ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे मुसलमानों की आबादी आ चुकी है। आसाम में भी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पे मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है। इसके अलावा देखिए कश्मीर, फिर यहाँ पे यूपी का कुछ एरिया, ये सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, और ये वेस्टर्न यूपी का वो वाला एरिया जहाँ पे अत्याचार है। और ये देखिए ये हरियाणा का सबसे मज़ेदार एरिया मेवात, जहाँ पे रिसेंटली दंगे हुए थे। उसके अलावा यहाँ पे भी मुस्लिम है, मुझे तो जान करके ताज्जुब हो रहा है कि यहाँ पे इतने मुसलमान हैं। तो अब आप ये देखिए कि आपको एक बात पता होना चाहिए कि BHARAT में जहाँ पे भी मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है वहाँ पे अत्याचार है। हिमाचल में देखिए है ही नहीं मुसलमान, कितना पीसफुल स्टेट है हिमाचल, ठीक है, BHARAT का सबसे पीसफुल। ये उत्तराखंड, उत्तराखंड में ये 2011 के हिसाब से गलत दिखा रहा है, इधर अब काफ़ी मुसलमान हो चुके हैं, अत्याचार बढ़ चुका है। उसके अलावा हम दूसरे मैप पे जाते हैं, ये रहा 2001 का सेंसस, ये थोड़ा बेटर समझ में आता है, वैसे इसमें आबादी अलग तरीके से दिखाया होगा।
केरला एक वो स्टेट है जहाँ पे मुसलमानों की आबादी बढ़ने की वजह से अत्याचार बढ़ गया। यह है बंगाल, बंगाल में मुसलमानों की आबादी बहुत ज़्यादा है। आसाम, यहाँ पे मुसलमानों की आबादी बहुत ज़्यादा है। यूपी में भी है, बिहार में भी मुसलमानों की आबादी है। कश्मीर हम जानते हैं, हिमाचल कहते हैं कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में क्या हालत है। तो कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे भी मुसलमान है वहाँ पे हिंदू क्यों नहीं रह सकता है, और जहाँ पे भी क्या बोलते हैं हिंदू है वहाँ पे मुसलमान क्यों बस जाता है। आप देख सकते हैं most followed religion in India by district 2011। अब इसमें इस्लाम जो है वो 14.2% दिखाया गया है, तो ये जो पूरा एरिया है यहाँ पे इस्लाम है। उसके अलावा सिखिज़्म यहाँ पर है, इस्लाम इन ये मेवात का पोर्शन है अगेन। और थोड़ा और जूम करते हैं, ठीक है, ये वाला मेवात का पोर्शन है, ये है सहारनपुर वाला एरिया, यह आपका बरपेटा वाला रीजन है आसाम का जो आपको इस तरफ दिख रहा है। और फिर ये भी एक, ये कौन सा रीजन मुझे पता नहीं, इस तरफ भी मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है। आप नोटिस करें कि ये जो है ये एरिया बांग्लादेश से कनेक्टेड है और इस एरिया में ब्रह्मपुत्र नदी है। ये लोग नदी एक्चुअली उल्टा क्रॉस करके आते हैं। उसके अलावा ये बांग्लादेशी हैं जो आसाम में आपको दिख रहे हैं, बंगाल में भी जो है सारे के सारे बांग्लादेशी हैं। फिर आप ये नीचे आइए तो नीचे में भी आपको जो है ये वाले पोर्शन में दिख रहा है। ये मैप एक्चुअली नीचे नहीं जा रहा है, यहाँ पे भी ये जो है हमने दिखाया था आपको पहले दूसरे वाले मैप में, तो ये यहाँ पे मुसलमान ज़्यादा है। यहाँ पे देख लेते हैं, सॉरी इसमें देख लेते हैं नीचे आकर के, ये देखिए ये वाला डिस्ट्रिक्ट। अब ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट है हम मैप में जा कर के देखते हैं। यही वाला रीजन था ना वो केरला का, केरला के डिस्ट्रिक्ट्स हैं। और ये वाला कौन सा एरोकुलम है, एरोकुलम ही लग रहा है मुझे, ये वायनाड तो नहीं है कहीं।
हम्म, ये था, एक सेकेंड, ये है कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, बीच में है ना, एक दो तीन चार पाँच छठवा है, एक, एक दो तीन चार पाँच, त्रिशूर, त्रिशूर और पकड़, मलप्पुरम, त्रिशूर या पकड़। वायनाड किस तरफ है? वायनाड, वायनाड तो दिख ही नहीं रहा, वायनाड का है, ओ वायनाड ये रहा, कल्लपेटा, कलपेटा वायनाड ये रहा, तो वायनाड होना चाहिए ना, नहीं वायनाड ये रहा, तो वायनाड के नीचे वाला है वायनाड, तो ये मल्लपुरम है। मल्लपुरम एक डोमिनेटेड एरिया है MUSLUIMS का। अब जो हमारी जो मेन बात है वो ये है कि BHARAT में जिस एरिया में मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है वहाँ पे Hindu क्यों नहीं रह पाता है। अब आप एक चीज़ बड़े आराम से नोटिस करेंगे कि जहाँ पे बिलो वन टू टेन परसेंट MUSLUIMS हैं वहाँ पे मुसलमानों को कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जहाँ पे अबव फिफ्टी परसेंट MUSLUIMS हैं वहाँ पे क्राइम रेट बढ़ जाता है। हम एक बार क्राइम रेट तो क्या ही चेक करें तो वो भी मैनिपुलेटेड होता है, लेकिन तब भी Malappuram Muslim violence, Malappuram saw seven murder in post Babri violence. Malappuram is one of the two Muslim majority districts or union territories in South India, other being Lakshadweep and the Hindu temples and the Hindu temples and Mopla mosque of the regions are known for their colorful festivals. It is the most populous district in Kerala. देखिए, कहने का मतलब यह है कि जहाँ पे भी मुसलमानों की आबादी बढ़ती है वहाँ पे नॉन MUSLUIMS या सर्वाइव नहीं कर पाते, या फिर इवन जहाँ पे क्रिश्चियंस की आबादी ज़्यादा होती है। आप, अ, इस वाले मैप में तो नहीं, इस वाले मैप में आप ये नोटिस करेंगे, एक सेकेंड कहाँ गया हो, क्रिश्चियनिटी 2.3%, तो ये क्रिश्चियनिटी जिस एरिया में है वो एरिया देखिए, वो एरिया है ये वाला। और मेघालय में जान करके आपको हैरानी होगी, मेघालय में कितने क्रिश्चियन हैं, कितने Hindu हैं। मेघालय में जो Hindu हैं वो ग्यारह बारह परसेंट के आसपास है, मुस्लिम 4.4%, Christian 74%, सिख 0.10%। यहाँ पे क्रिश्चियनिटी 74% है और Hindu कितने, सिर्फ 11%। क्यों? और आबादी अगर हम देखें पॉपुलेशन, तो ये 2011 के सेंसस के हिसाब से कितनी है, one ten hundred thousand ten thousand lakh, नहीं नहीं ये गलत है, 30 लाख के आसपास थी।
यहाँ पे लिख करके आ रहा होगा पॉपुलेशन, Hindu population Meghalaya population करते हैं ना, 29.67 लाख 2001 के सेंसस के हिसाब से, बढ़ करके हो सकती है शायद अभी तक 50 लाख के आसपास हो गई हो। तो 2011 के सेंसस के हिसाब से 29 लाख है, तो अभी तक शायद बढ़ करके हो सकते है 40 या 50 लाख हो गई। इतने बड़े पॉपुलेशन में सिर्फ 11% है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि 11% भी हिंदू नहीं रहे, अब रह करके गिर करके वो 8 या 9% के आसपास आ चुके। इतने हिंदू अगर मेघालय में हैं तो ऐसा क्यों है? क्यों ऐसा है कि BHARAT में जो क्रिश्चियन डोमिनेटेड एरियाज है वहाँ पे हिंदुओं की आबादी इतनी कम है? हम और देख लेते हैं एक बार, ये वाइट वाला पोर्शन किसका है, एक्चुअली खुल नहीं रहा है, हम्म, ये खुल गया। डॉनी पोलो अरुणाचल सारनाइज्म। और ये जो सारनाइज्म है ये एक्चुअली में BHARAT के जो ट्राइबल रिलीजन है उनको है, ये एक नया प्रोपेगेंडा है हिंदुओं को अलग करने के लिए। तो आप ये देख सकते हैं इस एरिया में ये बोल रहा है सारनिज्म है, लेकिन आप एक चीज़ और नोटिस करना, इस एरिया में ये ब्लू वाला है, ये ब्लू कौन सा रिलीजन है? ये तो क्रिश्चियनिटी का है। तो इस एरिया में जहाँ पे चारों तरफ हिंदू पॉपुलेशन है वहाँ पे एक इस एरिया को बना दिया है सारनाइज्म, जो कि एक ट्राइबल रिलीजन है, जो कि हिंदू धर्म ही है, लेकिन इन्होंने पॉलिटिकली उसे अलग करने की कोशिश की है। और इस एरिया में एक अलग रिलीजन डाल दिया है जो कि क्रिश्चियनिटी है। ऐसा क्यों है कि बस इस एरिया में क्रिश्चियनिटी और ये सारे लोग खुद को एक अलग रिलीजन का मान रहे हैं? और आपको ये सेम पैटर्न एक और जगह पे होता हुआ दिखेगा, इस जगह पे, यह है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में ये वाले एरिया में क्रिश्चियनिटी आप देख सकते हैं, और ये एक अलग रिलीजन इन्होंने बना दिया है जो कि अरुणाचल का रिलीजन है। ये सारा का सारा क्रिश्चियन मिशनरीज का एक तरीका है BHARAT में हिंदू धर्म को ख़त्म करने का, और ये बहुत ही मज़ेदार तरीके से ये लोग करते हैं। पहले क्या करते हैं कि क्रिश्चियन मिशनरीज किसी एक एरिया को स्पेसिफाई करती हैं, कोई ट्राइबल रीजन, कोई पहाड़ी एरिया, उसके बाद से ये उधर जाते हैं और फिर जा करके क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करते हैं। लोग कन्वर्ट हो चुके होते हैं एक्चुअली। ये जो आपको ये जो एरिया में दिख रहा है ना, ये लोग एक्चुअली कन्वर्टेड होंगे, इनकी जो सेकंड पीढ़ी होगी कन्वर्ट हो चुकी होगी, क्योंकि इनको पैसे मिलते हैं, इनको जॉब की वो गारंटी दी जाती है, इनको घर बनाने के लिए पैसे दिए जाते हैं। ये सारे पैसे अमेरिका से आ रहे होते हैं बाय द वे।
अमेरिका, जर्मनी, यूके, ये सारे कंट्रीज़ इनको फंड करते हैं। और उसके बाद से क्या होता है कि ये कन्वर्ट होने के बाद उस एरिया में, जैसे ये सारा ये जो मेघालय का आपको पोर्शन दिख रहा है ब्लू ब्लू, ये आपको नागालैंड का पोर्शन दिख रहा है, मणिपुर का दिख रहा है। मणिपुर में भी ये नोटिस कीजिए ये वाला एरिया Hindu है क्योंकि ये मैती लोग हैं। उसके अलावा ये देखिए ये त्रिपुरा है और ये है मिज़ोरम, मिज़ोरम भी पूरा क्रिश्चियन बना है। ये सारे का सारे एरिया क्रिश्चियन है, ये सारा क्रिश्चियन है, ये सारा क्रिश्चियन है। और ये पता है क्रिश्चियन मिशनरीज का एक टारगेट है कि BHARAT को जो एरिया है क्रिश्चियन पार्ट्स उनको BHARAT से अलग कर दिया जाएगा और ये खुद का एक देश बनाना चाहते हैं। आपको ये बात शायद ना पता हो लेकिन ये एक रियलिटी है। यहाँ के लोग खुद को भारतीय नहीं बोलते हैं। मैं खुद मेघालय से बिलोंग करता हूँ, मेरे वहाँ पे अत्याचार किए जाते थे, झंडा फहराने वालों को पीटा जाता था। आज के डेट में बात अलग है जब से मोदी जी आए। अब इस एरिया में जो ये क्रिश्चियनिटी जो है, अब ये क्या करेंगे, धीरे धीरे ये जो ट्राइबल रिलीजन वाले लोग हैं इनको कन्वर्ट कर देंगे। मज़े की बात क्या है कि कन्वर्ट होने के बाद भी इनको रिजर्वेशन मिलेगा। अब या तो आप BHARAT के संविधान में चेंजेस करो कि भाई जो कन्वर्ट एक बार हो चुका है वो लोग को कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, और जो कन्वर्ट नहीं हुआ है वही सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल ट्राइब में है जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। जो Hindu होकर के शेड्यूल ट्राइब में बस वही फ़ायदा उठा सकते हैं। बुद्धिस्ट होने पर भी नहीं मिलने वाला तुमको, क्रिश्चियन होने पर भी नहीं मिलेगा, मुसलमान होने पर भी नहीं मिलेगा। अब हम ये समझ तो गए कि ये क्रिश्चियनिटी कैसे फैलती है। क्रिश्चियनिटी वैसे एक और जगह फैल रही है, वो पंजाब है, लेकिन इसमें आया नहीं होगा। अब ये हम समझ समझते हैं इस्लाम की प्रॉब्लम क्या है और इस्लाम कैसे ऑक्यूपाई करता है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने वक्फ बोर्ड को कैप्चर किया है, वक्फ बोर्ड की बातें बताई हैं, उसको आप देखें अगर आपने नहीं देखा है तो। इसके अलावा ये जो वीडियो है इसमें मैं ये बताऊंगा कि अब इस्लाम किस तरीके से आगे बढ़ता है। देखिए इस्लाम का क्या सिस्टम है कि इस्लाम एक एरिया में जाता है, उस एरिया में अपनी पॉपुलेशन बढ़ाता है। ये लोग कन्वर्ट नहीं कर पाते एक्चुअली उतना, ये वहाँ की लड़कियों को टारगेट करते हैं। उसके अलावा ये क्या करते हैं कि उस एरिया के बिजनेसेस को ख़त्म करते हैं। जैसे सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट है, ये उत्तराखंड से लगा हुआ है, ये यहाँ के बिजनेसेस पे 99% बिजनेसेस पे मुसलमानों का कैप्चर होगा और Hindu यहाँ पे मुसलमानों के दया पे जिंदा होंगे। दया पे, मैं दया पे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उनकी बहन बेटियों के साथ कुछ भी हो सकता है और Hindu कुछ नहीं कर पाएगा। ये उत्तराखंड से लगा हुआ कितना बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा एरिया है। उत्तराखंड के तो दो डिस्ट्रिक्ट इसमें घुस जाए, इतना बड़ा ही। और यहाँ से ये एक्चुअली लॉन्च पैड का काम करते हैं। अब ये उत्तराखंड में यहाँ से लोगों को लॉन्च करते हैं और उत्तराखंड में लोगों को भर रहे हैं ताकि उत्तराखंड में एक टाइम ऐसा आए कि उत्तराखंड में एक टाइम ऐसा आए कि भाई वहाँ पे ना लोग जो है ना वो भर जाएं। जैसे कि अगर मैं वो करूँ तो ये यहाँ से जो है ये लोगों को अंदर घुसाने का काम कर रहे हैं ताकि उत्तराखंड, नेपाल, इन सारी जगहों पे मुसलमानों की आबादी बढ़ जाए। अब ये इतना ख़तरनाक चीज़ है कि मैं आपको क्या बताऊँ। ये जो है बेसिकली क्या करते हैं कि उस एरिया को पूरे तरीके से डोमिनेट कर देते हैं और उस एरिया की जो भी सिस्टम है उसे ख़त्म कर देते हैं। वहाँ पे जब 90 परसेंट इनके बिजनेसेस हो जाते हैं तो ये वहाँ से हिंदुओं को पलायन में मजबूर कर देते हैं। उसी तरीके से होता है ये जो आपका डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा का मेवात। मेवात ऐसा एरिया है जहाँ पे आज से करीब करीब 80 से 100 साल पहले यहाँ के मुसलमान दोबारा हिंदू बनना चाहते थे, लेकिन वो हिंदुओं ने विरोध किया कि नहीं, इनको हिंदू नहीं बनाना, नहीं तो आज के डेट में सारे हिंदू होते। इनकी हरकतें हिंदू की थी, ये हिंदुओं की तरह रहते खाते सब कुछ था, यहाँ तक कि आज भी ये अपने हिंदुओं के कास्ट सिस्टम को फॉलो करते हैं। लेकिन फिर यहाँ पे सूफी संत आए, जब हिंदुओं ने यहाँ पे आर्य समाज को काम नहीं करनी है, सूफी संतों ने आकर के यहाँ पे अत्याचार किए। अत्याचार इन द सेंस वहाँ पे लोगों का ब्रेन वॉश किया और फिर इनको दोबारा से मुस्लिम बना दिया। इनकी हरकतें हिंदुओं जैसी थी, ये खुद को हिंदू मानते भी, मुस्लिम मानते भी नहीं थे। अब आ जाते हैं हम ये जो बंगाल के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, और ये देखिए बिहार का डिस्ट्रिक्ट बड़ा ही मज़ेदार है, ये किशनगंज डिस्ट्रिक्ट है, अगर किसी को नहीं पता। किशनगंज BHARAT का ये डिस्ट्रिक्ट मेरे कुछ साल पहले मेरे एक रिलेटिव यहाँ पे पढ़ा करते थे नाइनटीन सेवेंटीज़ में। नाइनटीन सेवेंटीज़ में इस डिस्ट्रिक्ट में दस परसेंट मुस्लिम भी नहीं थे, दस परसेंट। नाइनटीन नाइन्टीज़ आते हुए यहाँ पे चालीस परसेंट मुस्लिम थे। आज के डेट में यहाँ पे सेवेंटी टू एटी परसेंट मुस्लिम है। और यहाँ पे क्या बोलते हैं, इतनी बुरी हालत है कि कोई हिंदू यहाँ पे कुछ कर भी नहीं सकता। सेवेंटी टू एटी परसेंट मुस्लिम है, सेवेंटी टू एटी परसेंट मतलब दो हज़ार ग्यारह तक यहाँ पे ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट MUSLUIMS आ चुके थे, ठीक है, इसलिए इसमें इतना हरा हरा दिखाया हुआ है। मुस्लिम मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज हैं डिस्ट्रिक्ट। अब अगर हम डिस्ट्रिक्ट वाइज काउंट करें तो ये कितने डिस्ट्रिक्ट हुए, एक दो तीन चार, चार तो नहीं है, ज़्यादा ही है। यहाँ एक्चुअली आसाम के डिस्ट्रिक्ट इधर अच्छे से कवर नहीं किए गए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, तेरह चौदह पंद्रह, लेकिन ये बहुत ही कम है, पंद्रह डिस्ट्रिक्ट्स हैं नहीं एक्चुअली, इससे भी ज़्यादा। वैसे पंद्रह डिस्ट्रिक्ट्स भी देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये देखिए, ये है आपका मालदा का एरिया, ये कोलकाता के आसपास वाला एरिया है, मालदा रीजन है, ये भी पूरा मुस्लिम डोमिनेटेड है। ये सारे के सारे मुस्लिम डोमिनेटेड है। मुसलमानों के काम करने का तरीका ये होता है, पहले ये जाते हैं, जा करके उस एरिया के बिजनेस पे ऑक्यूपाई करते हैं, फिर वहाँ पे हिंदुओं को पलायन पे मजबूर करते हैं और एक टाइम पे आके बस इनकी ही चलती है। अगर कोई हिंदू रहता है तो उसे कन्वर्ट करना पड़ता है, नहीं तो इनके हिसाब से चलना पड़ता है। अब हम आते हैं कश्मीर पे। कश्मीर में इस्लाम आया, कश्मीर में लोग कहते हैं सूफी संत के हिसाब से आया इस्लाम, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। कश्मीर में जब इस्लाम आया था तो यहाँ पे हिंदुओं की गलती की वजह से ही आया था। एक राजा था जो यहाँ का राजा भाग गया था और यहाँ पे एक बुद्धिस्ट राजा आया था। बुद्धिस्ट राजा ने जो कि सेनापति था और उसने मुसलमानों को भगा दिया, लेकिन फिर वो उसने खुद इस्लाम स्वीकार कर लिया और आज के डेट में कश्मीर की हालत भी बहुत बुरी है।
कुल जमा मेरा कहने का बात यह है, कहने का मतलब यह है कि BHARAT के जो ज़्यादातर जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनकी ऐसी हालत हुई है वो हम हिंदुओं की वजह से ही हुई है। अगर हम हिंदुओं ने ही अब इसका ख्याल रखा होता तो ऐसा नहीं होता। आगे भी चल के अगर हम अपना इसका ख्याल रखें तो शायद हम इसको रोक सकते हैं और शायद हम इसको संभाल सकते हैं। जो आज आप ये हालत देख रहे हैं, वैसे ये गलत मैप है क्योंकि वो 2011 का है, 2024 के हिसाब से हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी है और हमें इसे चेंज करने की ज़रूरत है। ये जैसे कि ये एक नया रिलीजन बना करके रखा हुआ है सारनाइज्म, क्या क्या बकचोदी है भाई, क्या चूतिया बना रहे हो तुम भोसड़ी के, क्या गलत बात कर रहे हो आप, क्या है ये सारनाइज्म? ये अरुणाचल में डायनोपोली क्या बना के रखा है? ये कोई, ये बचेंगे क्या ये इनके कोई रिलीजन? सारे तो क्रिश्चियन बन जाएंगे, ये भी सारे के सारे क्रिश्चियन बन जाएंगे। तो भाई जब ये क्रिश्चियन बनने ही वाले हैं तो क्यों ना हम इनको बनने से रोकें, क्यों ना हम वो जो क्रिश्चियंस को जो कन्वर्ट होने के बाद शेड्यूल ट्राइब से जो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होता है, एससी कम्युनिटी के जो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होता है, जो मुस्लिम बनता है, जो बुद्धिस्ट बनता है, उनको हम राइट्स खत्म कर दें, उनको हम कोई राइट ना दें, तभी जा करके हम इनको कन्वर्जेंस पर रोकेंगे। डॉक्टर अंबेडकर जी भी इसके खिलाफ थे कि अगर आप Hindu हो तब तो आपको रिजर्वेशन मिलेगा, अगर आप धर्म बेचते हो तो कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। उसके अलावा जो मुसलमान हैं, मुसलमानों के लिए हम एक्स MUSLUIMS को सपोर्ट कर सकते हैं, एक्स मुस्लिम के अभियान को सपोर्ट करके हम एक्स मुस्लिम को बढ़ावा दे सकते हैं और यही एक तरीका है जिससे हम MUSLUIMS और क्रिश्चियंस को रोक सकते हैं, वरना MUSLUIMS और क्रिश्चियंस के एरिया में Hindu नहीं रह सकते। ये जो भी आपको डिस्ट्रिक्ट्स दिख रहे हैं ना, इस एरियाज़ में हिंदुओं का रहना बहुत मुश्किल है। मैं खुद मेघालय से बिलोंग करता हूँ और मैं बता सकता हूँ बहुत ही मुश्किल होता है वहाँ पर रहना। और यही हालत है बाकी BHARAT के सारे एरिया जहाँ पे मुसलमानों की डोमिनेंस है। ये सारे के सारे पोर्शन, ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहे हैं ना, ये भाई ये पाकिस्तान है, ये BHARAT नहीं है। और ये जो ब्लू ब्लू दिख रहे हैं ये भी पाकिस्तान है। अब आप कहोगे क्रिश्चियन एरिया कैसे हो सकता है, ये तो अमेरिका होने चाहिए। भाई कुछ अमेरिका अमेरिका नहीं है। एक बार यूरोप का हिस्ट्री दिखा लेना कितना क्रूअल था। इन ईसाइयों ने तो इतने लोग मारे हैं, इतने लोग मारे हैं, इन्होंने तो जो लोकल जो लोग कन्वर्ट नहीं हो रहे थे उनको जिंदा जलाया है। जिंदा इन लोगों ने लोहा, लोहे के पिंजड़े बना करके जिनमें कांटे होते हैं उनमें दबो दबो करके मारा इन्होंने, खूने निकाल निकाल करके, जिंदा लड़कियों के पुसी में, मतलब उनके प्राइवेट पार्ट के अंदर गर्म लोहा पिघला के डाला है क्योंकि वो कन्वर्ट नहीं होती। ये है इन मादरचोद क्रिश्चियंस की हिस्ट्री, बहुत हरामी है और माफ़ कीजिएगा मैं इतने गलत वर्ड्स का यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन यही एक रियलिटी है। क्रिश्चियनिटी और इस्लाम जो है वो एक बीमारी के रूप में BHARAT में फैल रहा है और हमें इसे रोकने के लिए हिंदुओं को तैयार करना पड़ेगा। मैं किसी की भी फीलिंग्स को हर्ट नहीं करना चाहता, लेकिन ये एक सच्चाई है। हम वायलेंस नहीं करेंगे, लेकिन हमें कम से कम अपने लोगों को एजुकेट करने का पूरा हक होना चाहिए और मैं एजुकेट करना चाह रहा हूँ सबको। इसलिए मैं चाहूँगा आप मुझे सपोर्ट करें, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मेरा एक और चैनल है, उसे भी सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।